चैनल पे आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो और हाँ चैनल के बेल आइकन को भी जरूर दबाओ और इस वीडियो को कर दो लाइक मैं हूँ चौकरी बाबा और आप देख रहें गौट टेक्निकल तो दोस्तों कैसे हैं आप सब लोग बहुत बहुत वागत है हमारे चैनल गौट टेक्निकल दोस्तों सिखाना मेरे कम सीखना आपका सीधे टॉपिक पर आते हैं आज के इस टॉपिक में मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप वी आईपी क्रियेटर प्रोग्राम में 22 तारिक स 28 तारिक तक शियर चैट ने हमें कुछ टैक्स दिये हैं उन टैक्स पर आपको वीडियोज बनानी हैं तो आते हैं सीधे टॉपिक पर जो लोग हमारे चैनल को पहली बार देख रहे हैं वो वीडियो को लाइक कर दें चैनल को सब्सक्राइब करके साथ मिलेगे नॉटिफिक चैलेंज लिखा हुआ पढ़ लिया होगा तो आपने बोला होगा कि गलत बोलता है तो वह भी पढ़ लिया दुबारा खैर आप लोगों को बता तो कि इस पर एक जो कॉंसेप्ट चल रहा है उस कॉंसेप्ट में थोड़ा सा समझने की जरूरत है आपको क्योंकि ये आपको गिफ्ट भी दे रहा है और इस पर वीडियो में बना चुका हूँ आप जाकर देख सकते हैं मेरे चैनल में अब मैं आपको यहाँ पर यह बताने वाला था कि इस पर एक टैक्स का एक क्राइटेरिया सेट हो चुका है यानि कि 22 तारिक से 23 तारिक तक आप इनी टैक्स पर व टैक्स के रिलेटिड अगर आपकी कैटिगरी है तो ही इन पर वीडियो बनाएं आप वीडियो पाउस करें और इसको अच्छे से पढ़ें कौन कौन से टैक्स हैं वरना मैं यह हटा देता हूँ चलो हटा देता हूँ समझ में आ गया होगा आपको कि इन पर वीडियो बनान मिलता है, लेकिन अगर आपका बैच मान के चलो, इं टेग्स के हसाब से नहीं हैं जो कि इन में टेग्स दिये हुए हैं, तो आपको इस पर वीडियोज नहीं बनानी हैं, ये बात धियान रखें, अगर इंटेग्स पर आपकी कैटिगरी भी है तो आप इन पर वीडियो बनाएं लेकिन अगर आप गलती करते हैं इसमें जैसे स्पोर्ट पर एक टैग आया हुआ है आप एक स्पोर्ट पर वीडियो बनाते हैं जिसकी वज़े से आपको बैच मिला हुआ है अगर आप स्पोर्ट छोड़के आप नियूस पर कोई वीडियो बना देते हैं तो आपका बैच भी छिन सकता है इस बात का भी थोड़ा दिहान रखें तो आपको उनी टैक्ट पर वीडियो बनाना है जो आपके सामने ये डिस्पले पर हैं अगर आप 22 तारिक से 28 तारिक के बीच वाले इस कॉंसेप्ट पर पाटिस्पेट करते हैं अगर नहीं तो आप थोड़ा सा और इंतिजार करें शियर चैट अगले स्लाइड में आपको बताएगा कि आप किन टैक्ट पर वीडियो बना सकते हैं तब तक के लिए मेरे इंस्टाग्राम से जोड़ जाएं ताके मैं आपको वहाँ पर भी बताता रहूँ तो आज के लिए बस इतने ही दोस्तों जाहें